GhadiSaaj Chacha. घड़ी साज चाचा को पता नहीं कब से, घड़ी साज चाचा को पता नहीं कब से, शायद जन्म के पहले से देखती आ रही। एक बहुत छोटे से खोखे में बैठे, एक आंख पर नकली आंख चढ़ाए, दूसरी आंख बंद किए, वो दिन भर करते रहते हैं घड़ियों की मरम्मत। बैठाते रहते हैं वक्त के कांटों को ठिकाने पर, दुरुस्त करते रहते हैं उनकी चाल। मेरे दादाजी अक्सर उनसे पूछा करते थे, कैसा चल रहा है काम धंधा? वो आंख पर से नकली आंख हटाकर सिर उठाकर कहते, आज कुछ मंदा रहा मामा। या फिर आज तो बहुत सारी घड़ियां ठीक कर डाली मामा। और जिस दिन वो ऐसा कहते, उनकी आंखों में एक आशा और आवाज में एक खनक होती। अब अब जब मेरा गांव कस्बा बनकर शहर बनने की राह पकड़ चुका है, अब अब जब मेरा गांव कस्बा बनकर शहर बनने की राह पकड़ चुका है, घड़ी साज चाचा का खोखा कुछ ज़्यादा ही खोखा हो गया है। अब तो अब तो उनकी आंखों पर लटक आई है अनुभव की खाल, ठहरने लगी है उनकी चाल, परंतु अब भी चला देते हैं हर आने वाली रुकी घड़ी को वो। आज आज मैंने उनके पास जाकर धीरे से पूछा, कैसे हो घड़ी साज चाचा? कैसे हो घड़ी साज चाचा? ना चेहरा ही ऊपर उठाया, ना आंख पर से नकली आंख ही उतारी, बस धीरे से फुसफुसाए घड़ी साज चाचा, दुनिया भर की घड़ियां ठीक कर देने से भी वक्त थोड़ा ही ठीक हो जाता है बिटिया। दुनिया भर की घड़ियां ठीक कर देने से भी वक्त थोड़ा ही ठीक हो जाता है बिटिया, वक्त थोड़ा ही ठीक हो जाता है बिटिया।